हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल Nayi purani Recipes में। फ्रेंड्स, आज हम pizza banane ki बहुत ही आसान recipe लेकर आए हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करिएगा। इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे pizza ब्रेड। आप देख सकते हैं आराम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। pizza ब्रेड ले आए, इसके ऊपर से हम डाल देंगे अच्छे से pizza सॉस को, हम बढ़िया से इस पर फैला लेंगे। आपके पास अगर pizza सॉस नहीं है तो फिर आप टोमेटो केचप जो आता है ना, उसमें ग्रीन चटनी भी ऐड करके और थोड़ा सा बटर ऐड करके भी आप उसको pizza सॉस की तरह उसको अच्छे से मिक्स करके इस पर फैला सकते हैं। इसके बाद इस पर हम डाल रहे हैं मोजरेला चीज़ को क्रश करके। pizza में मोजरेला चीज़ बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। अगर आपके पास ये चीज़ नहीं अवेलेबल है तो आप नॉर्मल चीज़ भी डाल सकते हैं। अच्छे से हमने इस पर फैला लिया। अब इसके ऊपर से हम डाल देंगे थोड़े से पनीर के टुकड़े और थोड़े से वेजीज। वेजीज आप अपने मनपसंद के जो भी आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। ग्रीन शिमला मिर्च या फिर रेड वाला या येलो वाला जो भी आपको पसंद आता है। हमने इस पर थोड़ा सा कॉर्न भी डाला है। इस तरीके से हम इस पर बढ़िया से वेजेज को डाल देंगे। यहाँ पे आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं और धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं और चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। आपको जितना स्पाइसी इसको बनाना है उस हिसाब से आप यहाँ पे डाल सकते हैं। बस नमक डालते समय आपको ध्यान रखना है कि नमक बहुत कम डालें, क्योंकि हमने इस पर बस दो चुटकी नमक डाला है, क्योंकि हमने जो pizza सॉस डाला है उसमें भी नमक है, चीज़ में भी नमक होता है, इसलिए नमक ज़्यादा ना डालें, नहीं तो आपका pizza नमकीन हो सकता है। इसके बाद ऊपर से थोड़ा सा ओरिगेनो और थोड़े से बची हुई सब्जियाँ और फिर से हमने थोड़े से चीज़ को क्रश करके डाल दिया है। अब जैसा कि आपको पता है फ्रेंड्स कि हम pizza तवे पे बना रहे हैं, तो तवा को हमने लो फ्लेम करके इसको पतीला से ढक करके दो से तीन मिनट के लिए इसको प्री हीट करके ले लिया, जिससे कि मेरा pizza बहुत अच्छे से इसमें बेक हो जाएगा। इसके बाद ऊपर से कोई भी स्टैंड या कोई भी इस तरीके का जो आता है ना चूल्हा के ऊपर से रखने वाला, इसको ऊपर से रख दे। इसके बाद हम pizza डालेंगे। तवा के साइज़ का कोई प्लेट ले, उसमें pizza अच्छे से डाल ले और इसको सावधानी से pizza का प्लेट को लेकर के रख दे तवा पे। अब क्या करना है फ्रेंड्स, इससे क्या होगा ना कि आपका pizza नीचे से जलेगा नहीं। अब इसको हम कवर कर देंगे फिर से पतीला से आराम से इसको कवर करके, और इसको आराम से सात आठ मिनट के लिए हम लो फ्लेम पर ही छोड़ देंगे, जिससे कि ब्रेड अच्छे से बेक हो जाए, बहुत बढ़िया से फूल जाए। तो चलिए देख लेते हैं pizza कैसा बना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना सुंदर सा pizza बन करके हो गया तैयार। इसको बनाने में हमको दस मिनट का टाइम लगा है, क्योंकि हमने सात मिनट के बाद इसको जब चेक किया था तो चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हुआ था। इसको हमने फिर से कवर करके छोड़ दिया था। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत बढ़िया pizza बन करके हो गया था और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, बिल्कुल बाजार जैसी खुशबू आ रही है। अब ये गर्म है प्लेट, तो प्लेट को नहीं निकालेंगे, छोलने की हेल्प से आप इसको निकाल करके एक बड़ा सा प्लेट में रख लें। इसके बाद ऊपर से फिर से हम इस पर थोड़ा सा ओरिगेनो स्प्रिंकल कर देंगे। यहाँ पर आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। तो लीजिए बहुत ही डिलीशियस pizza घर पर बन करके हो गया तैयार, वो भी बगैर ओवन के तवे पे। तो फ्रेंड्स बताइएगा कौन कौन इस तरीके से pizza बनाते हैं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि मैं जो भी इस तरह की वीडियो लेकर आऊँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you friends, take care, bye bye.